चलिए, तो होली के आज मार्केट ओपन हुआ और होली के बाद आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि सारा कलर्स उतर जाता है बट एक कलर रह जाता है, रेड कलर, राइट। वो लास्ट तक चलते रहता है, तीन चार दिन तक चलते रहता है। तो मार्केट का भी आज वही कंडीशन था, मार्केट का कलर भी रेड था, जिसने बाइंग में कैरी फॉरवर्ड किया था उसका एम टू एम भी रेड होगा, जिसने दिन में कुछ बाइंग की होगी उसका भी एम टू एम रेड होगा। तो बेसिकली होली वाले पानी में उनको डाल दिया गया है एंड सबको एम टू एम रेड कर दिया गया है। अब कुछ लोगों ने ऐसा सेलर्स ने तो पैसा छापा होगा, तीन दिन का हॉलीडे था तो बहुत सारे सेलर्स ऐसे भी कैरी फॉरवर्ड करके नहीं गए थे। जो लोग गए थे थोड़ा बहुत बुक कर लिए एंड दिन भर में इतना जो एक कैंडल कभी ऊपर कभी एक कैंडल नीचे मार रहा है, उसके बाद तो फिर क्या ही होना है। तो वो ऐसा नहीं है कि उनके लिए भी कुछ बहुत अच्छा था। हाँ, ओवरऑल आज दिन पूरा सेलिंग का ही था, पूरा दिन आज सेलिंग में ही थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत जो भी आ रहा था आ रहा था, बट डायरेक्शनल मूव का आज कुछ भी नहीं मिला। पूरे दिन मार्केट साइडवेज ही रह गया एंड फिर बना क्या, कुछ नहीं। करना क्या है, कल का डिस्कशन करना है, आज का दिन भूल के आगे बढ़ना है नेक्स्ट डे के लिए। एंड नेक्स्ट डे कैसा हो सकता है ये एक्सपेक्टेशन रखते हैं हम लोग कि हम लोग जो डिस्कस करें वो काम करें। और आज मैं भी कुछ ज़्यादा हेल्प नहीं कर पाया, क्योंकि मैं हेल्प इसलिए नहीं कर पाया कि मार्केट में कोई मूवमेंट ही नहीं था। हाँ, मैंने गाइड करने की कोशिश करी कि कब शॉर्ट में नहीं रहना है, कब लॉन्ग में नहीं रहना है, बट उससे कुछ मतलब बना नहीं होगा, मेरे को हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। मतलब बोलना तो ठीक है, ईजी है कि देखो हमने ऐसा बोला था ऐसा बोला था, लेकिन <laughs> मैं खुद ट्रेडर हूँ तो मेरे को पता है कि भाई वो जो बोलने से होता नहीं है, वो live market में कुछ होना चाहिए। इंडेक्स बढ़ रहा है बीस पॉइंट, प्रीमियम बढ़ रहा है तीन पॉइंट, इंडेक्स रिवर्स कर रहा है दस पॉइंट, प्रीमियम नेगेटिव में चला जा रहा है दस पॉइंट, बेचारा करेगा क्या? तो वो वाला ही हाल था। एनीवेज, ये समझना है कि कल कैसे अप्रोच करें मार्केट को, चीज़ों को कल कैसे बेटर करने की कोशिश करें। फिर निफ्टी की एक्सपायरी मोस्टली आप लोगों ने नोटिस कर ही लिया होगा, वो पूरे दिन ऐसे ही साइडवेज ही जाता है। आ, मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि दस से एक ही साइडवेज रहेगा, आज तो इससे पूरा दिन ही साइडवेज निकाल दिया। अब देख लेते हैं कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा, उसके बाद देखते हैं कि क्या कंडीशन रहेगा प्ले करने के लिए। और ये समझ लेंगे कि अच्छा एक चीज़ और, काफ़ी लोगों को ये रहेगा कि सर प्री इलेक्शन रैली कब से स्टार्ट होगी, मेरे से लोग पूछने लगे। देखिए नहीं आने वाली pre election. Pre election rally तब आती जब सब चीज़ें अच्छी दिखती, अभी चीज़ें अच्छी नहीं दिख रही हैं तो इसलिए प्री इलेक्शन रैली नहीं आएगी। प्लस करप्शन वगैरह का एलिगेशन लग रहा है, इलेक्ट्रल बॉन्ड्स के थ्रू जितना क्लियर कट करप्शन समझ में आ रहा है, वो सब के बाद क्या है, फॉरेन इन्वेस्टर्स को इंटरेस्ट कम हो जाता है। इंडियन डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स को इंटरेस्ट रहता है तो वो लोग खरीदते हैं रोज़ रोज़ थोड़ा सा ऊपर ले जाते हैं, फिर फॉरेन इन्वेस्टर्स बेच देते हैं, निकल जाते हैं। क्योंकि देखिए फॉरेन इन्वेस्टर्स ने इतना फेथ दो हज़ार तेरह दो हज़ार चौदह के बाद से इसलिए दिखाया था इंडियन मार्केट में, because उनको लगा था कि हाँ corruption free government and all that है। बट जाते जाते तो ये समझ में आ रहा है कि ये भी वही हाल है, तो इसीलिए थोड़ा सा है। हाँ अभी आप कह सकते हैं कोई ज़्यादा करप्ट था कोई कम करप्ट था, लेकिन बात यही है ना कि करप्शन फ्री चाहिए था ना। तो अब इनको भी नहीं समझ में आता कि भाई क्या पता स्टॉक मार्केट में भी करप्शन कुछ चल रहा हो, हो ही सकता है, लोगों को डाउट होता ही है, तो सब चीज़ों का डाउट है ही।
हर जगह डाउट डाउट है तो मार्केट्स कैसे रैली करेंगे। हाँ, थोड़ा बहुत रैली कर सकते हैं। रोज कमेंट सेक्शन में दो चार लोग लिखते हैं सर बाईस पाँच सौ जाएगा मार्केट। भाई बाईस हज़ार मार्केट है, बाईस पाँच सौ चला जाएगा तो कितना परसेंट बढ़ा, दो परसेंट बढ़ा, तो ये रैली थोड़ी कही ना इसको करेक्शन कहा जाएगा ना रैली कहा जाएगा। जैसा मैंने जनवरी में ही बता दिया था कि बाईस हज़ार का स्टैंडर्ड लिखते चलो, शांति से बैठे रहो। अब देखो, अब मार्च एक्सपायरी भी बाईस हज़ार पे ही हो गई, फेब भी हुई थी, जनवरी भी हुई थी, अप्रैल भी देखिएगा उसी पे निकल जाएगा, मई भी उसी पे निकलेगा, एंड जून का देखेंगे तो जून तक तो राइट किया हुआ है, शांति से आराम से बैठे रहो, गाड़ी के खाते रहो, लाइफ एंजॉय करते रहो। लेकिन उसके बाद का देखना होगा कि क्या करना है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। और मैं जैसा हमेशा समझाता हूँ, मैं इनफैक्ट मेरे जितने भी सेमिनार्स वगैरह होते हैं, कहीं भी मैं जाता हूँ ना, मैं लोग देखते होंगे कि मैं कभी फोकस करता ही नहीं हूँ कि ऑप्शन बाइंग करिए एंड ऑल दैट पे। जितने भी सेमिनार पार्टिसिपेंट रहते हैं उनको मालूम है कि मैं सिर्फ सेलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से ही बात करता हूँ। क्यों? मेरे को मालूम है ऑप्शन बायर्स के अगेंस्ट बहुत सारी चीज़ें चलती हैं, मैं मना ही करता हूँ ऑप्शन बाइंग करना। सब कुछ पता होके भी लॉस हो जाता है, तो जब सब कुछ पता होके भी लॉस हो सकता है तो वो काम क्यों ही करना, राइट। बट ठीक है, बस लोग सोचते हैं कि भाई कैपिटल का इशू है सर, इसलिए नहीं करते हैं हम लोग ये वो। बात समझिए, वो घूम फिर के बात वो इतनी ही हो जाती है। एनीवेज कोई बात नहीं। आ, मेरी how to trade playlist देखिएगा, Option trading tips playlist देखिएगा, काफ़ी सारी चीज़ें आपको वहाँ सीखने मिलेंगी, वो सबसे सीखिए एंड वो सब सीखने के बाद आपको जब अप्लाई करेंगे तो इस तरह के डेज में भी कम से कम इज्जत बच जाएगी। चलिए आते हैं कि कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा। पहले ये देख लेते हैं आज हमारा डिस्कशन क्या था। क्या था कि Nifty sustain below twenty two thousand seventy keep stop loss till twenty two thousand twenty one nine fifty. अभी ये खुला ही nine twenty one nine fifty पे, खुलते ही के संग ऊपर आ गया। Upside move is possible और ट्वेंटी टू वन थर्टी, तो वो तो गया ही नहीं, तो क्या ही सोचें। और Nifty bank if sustains below forty six eight hundred keep trailing stop loss till forty six six fifty five hundred. Forty six five hundred if broken तब मजा आएगा ना वीडियो, बट वो फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड के पास खुला, वहाँ से बाउंस किया एंड उसके बाद लास्ट में थोड़ा सा उधर उधर जाने की कोशिश किया, बट कुछ हुआ नहीं। अपसाइड मूव का हमने जो डिस्कस किया था तो वहाँ तक तो पहुँचा ही नहीं। फिर निफ्टी ऐसा था कि ट्वेंटी सिक्स सेवन फिफ्टी के नीचे जाए ट्वेंटी सिक्स एट्टी तक कर सकता है मार्केट मूव, किया लेकिन मजा वाला नहीं है। स्टॉक्स के कुछ डिस्कशन थे, सब में कुछ ना कुछ मूवमेंट था। एक बेचारा मिड कैप ही थोड़ा सा अच्छा काम कर रहा था, बाकी उसमें भी हाल तो वही था। और मैंने ये लिखा भी कि न्यू ट्रेडर दस पंद्रह मिनट दूर रहें, कैरी फॉरवर्ड वाले अपना अपना देख लें, नौ सात पे मैंने लिखा था। एंड उसके बाद फिर मैंने जो लास्ट वीक एक दिया था सैडल फिन निफ्टी का, तो वो भी मैंने आज एग्जिट करने बोला, अच्छा ही एग्जिट मिला है उसमें।
फिर मैंने नाइन ट्वेंटी टू पे डाला, अब इस रेंज के बाहर ट्रेड करिएगा। बैंक निफ्टी इसके नीचे जब तोड़ा तो अच्छा मूव दिया, बट वही है कितना ही मूव देगा, थोड़ा सा तो मूव दिया था उससे। और मैंने लिखा भी क्या टाइम पास चल रहा है, एस एल कॉस्ट पे रखिएगा। और ट्वेंटी एम ए के ऊपर निकला तो बैंक निफ्टी निफ्टी में अच्छा मौका मिलेगा। इलेवन नाइनटीन में मैंने डाला था, इलेवन नाइनटीन पे इसने ट्वेंटी एम ए के ऊपर निकाला। अब ये बीस पॉइंट मूव किया यहाँ पर निफ्टी में। एंड बैंक निफ्टी में यहाँ से वही इलेवन ट्वेंटी में जब हमने लिखा था उसके जस्ट बाद से ये ऑलमोस्ट सौ पॉइंट सत्तर अस्सी पॉइंट मूव किया। अभी मैं इसमें क्या क्रेडिट लूँ, बड़ा मूव होता तो मैं बोलता कि हाँ चलो ठीक है बड़ा मूव होगा, सबका कुछ ना कुछ बना होगा। इसमें जिसने बेचारा एट द मनी लिया होगा उसका तीस पॉइंट बना होगा, एक गलती से ओटीएम ले लेगा दस पॉइंट बना होगा, उसमें बेचारे का क्या मैं बोलूँ। मतलब मेरे को तो कभी कभी हंसी आता है कि गाइड करके भी क्या फ़ायदा, तो हम तो कोशिश करते हैं गाइड करें अच्छा हो, तो लेकिन इस तरह का बिहेवियर में क्या गाइड करे कोई, तो करके भी कुछ होता तो है नहीं। फिर क्या था, आ, फिर मैंने ये लिखा इलेवन फोर्टी एट पे अगर इस रेंज के ऊपर गया तो और बड़ा एक राउंड मूव मिलेगा। बट इलेवन फोर्टी एट पे जब हमने ये डाला वही पॉइंट पे इसने बेचारे ने हाई लगाया और सेवन एट्टी मैंने डाला था, सेवन एट्टी तो क्रॉस नहीं किया, वो डे का हाई था, नहीं क्रॉस किया। और फिर वहाँ से टक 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 डिप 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 यही सब किया है इसने। क्या कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा कुछ चुनने नहीं मिली। और फिर मैंने ट्वेल्व सिक्सटीन में वार्न भी किया था कि ये जो डिप मिला है ना इसमें कॉल राइटर्स एग्जिट ही किए हैं, तो उसके बाद देखिए ये यहाँ आया और उसके बाद ऐसे शूट भी किया है। तो मैं मैंने अपडेट भी किया था ये शूट करने वाले का कि हाँ इस समय जब किया था तो उसके बाद थोड़ा थोड़ा डिप दिया मार्केट में एंड उसके बाद फिर शूट भी किया। तो बहुत सारी चीज़ें थी, अब इस डिप में यही सब हो रहा था, तो अब क्या कर सकते हैं। और फिर मैंने ये लिखा कि ये रेंज के ऊपर रहेगा मार्केट तो शॉर्ट में मत रहिएगा, बट क्या ही कहेंगे, उस रेंज के बाहर आसपास ही मार्केट नाचते रहा तो उसमें शॉर्ट है ना कोई लॉन्ग है, क्या बनेगा। हाँ नहीं ज़्यादा हुआ नहीं, कोई बात नहीं, कल के लिए क्या डिस्कशन है वो देखते हैं। कभी कभी ऐसे दिन आते हैं जिस दिन कोई मूवमेंट नहीं किसी भी इंडेक्स में नहीं। हर रोज़ क्या होता है, चलो ठीक है एक में नहीं है दूसरे में मूवमेंट है, कुछ तो प्ले करें। आज क्या था, मिड कैप में खाली मूवमेंट और किसी में मूवमेंट था नहीं। मिड कैप में मूवमेंट था, यस, मिड कैप में हमने डिस्कस किया था कि फोर ट्वेंटी फाइव तोड़ेगा तो अच्छा मूव देगा। सुबह फोर ट्वेंटी फाइव तोड़ा, अच्छा मूव दिया, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव के जाके पॉज लिया है, वहीं रुका हुआ है। बट ठीक है, अब उतना अब किसी ने भाई, अब लोग फिर निफ्टी की एक्सपायरी में ही पागल हैं तो अभी मिड कैप कौन ही, मैं खुद भी नहीं देख रहा था, मैं दूसरे को क्या ही बोलूँ। चलिए आते हैं क्या डिस्कशन रहेगा अपना। और मैं जैसा अपडेट दे दूँ, आ, मेरा Delhi में सेमिनार है ट्वेंटी अप्रैल को एंड ट्वेल्थ मई को सेमिनार है हमारा पुणे में, तो इसका डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में रहेंगे, चेक कर लीजिएगा। एंड निफ्टी में देखिए सिंपल रखिएगा, ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टी ऊपर में एंड ट्वेंटी वन नाइन एट्टी नीचे में।
जब 22,050 के ऊपर निकलेगा तो ही अप मूव की बात करिएगा। तब 22,050 के ऊपर निकला तो 22,120 तक फर्स्ट लेवल, एंड उसके बाद देखेंगे कि अप मूव कहाँ तक जा सकता है मार्केट। बट जब तक 22,050 नहीं तोड़ता है अप मूव का मत सोचिएगा। अच्छा, एक चीज़ और प्रॉब्लम है अभी, प्रॉब्लम ये है कि निफ्टी के फ्यूचर्स 80 पॉइंट्स प्रीमियम में चल रहे हैं, दो दिन बची है एक्सपायरी में। ऐसा हो सकता है कि निफ्टी आपको ऊपर जाता हुआ दिखे, कॉल के प्रीमियम ना बढ़े, तो केयरफुल रहिएगा। तो करना ही है, नेक्स्ट एक्सपायरी में भले कर लीजिएगा, इस एक्सपायरी में तो थोड़ा मुश्किल दिख रहा है क्योंकि दो दिन बचा एक्सपायरी का एंड अस्सी पॉइंट नब्बे पॉइंट प्रीमियम में बैठा हुआ है मार्केट, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। हो सकता है बस ये कॉल बायर्स को ट्रैप करने का ही तरीका है, मार्केट ऊपर लेके भी जाएंगे। ऐसा नहीं है कि पुट बायर्स कमा लेंगे, ये समझिए, ध्यान रखिएगा, ये मत सोचिएगा कि सर कॉल बायर का नहीं बनेगा तो पुट बायर का बनेगा, ऐसा नहीं है। पुट बायर्स तो मरेंगे ही, कॉल बायर्स को भी मार देंगे ये, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट एक्सपायरी में देखिएगा कुछ अपॉर्चुनिटी बन सकती है, करंट में तो मुश्किल है। 21,980 इसके नीचे निकला तो 930 फर्स्ट लेवल एंड 21,880 सेकंड लेवल आपको मार्केट मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है। ऑप्शन डेटा देख लेते हैं एक बार। ऑप्शन डेटा देखिए, 22,000 पे अच्छी खासी कॉल राइटिंग है, 22,000 पे अच्छी खासी पुट राइटिंग भी है, पुट राइटर ज़्यादा है। इसी कारण से मार्केट अगर 22,000 21,980 के नीचे अगर टिका तो होगा क्या, ये जो कॉल राइटर्स हैं ट्रैप में फंसेंगे, पुट राइटर्स हैं ट्रैप में फंसेंगे, क्योंकि 55 पॉइंट्स प्रीमियम इन्होंने राइट करके रखा है, इतने कम प्रीमियम इन्होंने राइट करके रखा है, ट्रैप में आएंगे, शार्प डाउन मूव ट्रिगर करके देंगे आप। अपसाइड का मूव का क्या ध्यान रखना है, अपसाइड का मूव का ध्यान रखना है कि 22,000 पे in the money call writers बैठे हुए हैं, 22,050 के ऊपर निकलता है तो ये कॉल राइटर्स थोड़े से पैनिक में आएंगे। हाउएवर इनके पास प्रीमियम का बफर बहुत है, बट 50-60 पॉइंट मूवमेंट के बाद ये थोड़ा एग्जिट करने लगेंगे, जिसके कारण क्या है अपसाइड स्विंग का पॉसिबिलिटी दिखाई देता है। अच्छा, मेरे telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहता है, Cosmofeed का एक लिंक रहेगा, उसके थ्रू पे करके ज्वाइन करना पड़ता है। सर्च मत करिएगा क्योंकि हमारा चैनल सर्च पे मिलेगा नहीं, हमारे नाम से सारे फेक चैनल्स आपको मिलेंगे। ये हो गया। बात है निफ्टी बैंक में, कल इसकी एक्सपायरी है। यस, कल इसकी एक्सपायरी होगी, ये ध्यान रखिए। मंथली एक्सपायरी नहीं है इसकी, मतलब मंथली एक्सपायरी है इसकी। अब मंथली एक्सपायरी भी आपकी वेडनेसडे को ही होगी, ये ध्यान रखिएगा। अब वो गया कि मंथली एक्सपायरी थर्सडे को होगा, नहीं, वो ऐसा नहीं है, मार्च से मतलब कल से चेंज हो जाएगा, ठीक है। फोर्टी सिक्स सिक्स फिफ्टी ऊपर में एंड फोर्टी सिक्स फाइव फिफ्टी नीचे में। सिक्स फिफ्टी के ऊपर निकला तो फोर्टी सिक्स एट हंड्रेड तक फर्स्ट मूव पॉसिबल है, एट हंड्रेड के ऊपर निकलेगा तो फिर क्या फोर्टी सेवन थाउजेंड तक आपको मूव पॉसिबल है। बट फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड फिफ्टी के ऊपर निकलना जरूरी है, एट हंड्रेड तक फर्स्ट मूव, उसके बाद आ, आपका नाइन हंड्रेड एंड फोर्टी सेवन थाउजेंड तक सेकंड मूव मिलना पॉसिबल है। डाउन साइड का लेवल क्या ध्यान रखना है, forty six thousand five fifty, five fifty, इसके नीचे forty six four hundred first move and उसके बाद आपका नीचे में आपके लिए फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड तक का डोर ओपन हो जाएगा, उसके लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहिए। ये हो गया। ऑप्शन का देखेंगे इसका, चलिए देख लेते हैं। फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड पे in the money call writers, seven hundred eight hundred सब पे जम के कॉल राइटिंग हो चुकी है। पुट राइटर्स अभी भी हैं forty six eight hundred, seven hundred, six hundred पे। अब प्रॉब्लम क्या होगा कि जैसे ही फाइव फिफ्टी टूटता है, ये सारे in the money put writers panic में सेल ऑफ करेंगे, जिसके कारण क्या है शार्प डिक्लाइन आपको देखने को मिल सकता है। तो वो अगर शार्प डिक्लाइन देखने को मिला तो उसके लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहिएगा कि भाई अच्छा खासा डाउन मूव वहाँ से ट्रिगर ये लोग करा सकते हैं, और शार्प मूव होगा, धीरे धीरे नहीं होगा, एकदम शार्प मूव कर देगा एंड उसके बाद फिर आगे जो होना होगा वो होगा। ये हो गया। मिड कैप को देख लेते हैं क्योंकि रोज इसी में मूवमेंट मिलता है। इसमें इसने खुद ही अपने लेवल्स बना दिए हैं और टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के बाद क्लोजिंग दिया है। ये रेंज से थोड़ा सा वीक होना चालू हुआ था, राइट। तो ten thousand four seventy five नीचे में एंड फाइव ट्वेंटी फाइव ऊपर में। रेंज को टूटने दीजिए, जिस रेंज में तोड़ेगा अच्छा मूव दे सकता है। मेरे हिसाब से जैसा ये ट्रेंड पैटर्न बना रहा है, कन्वर्ज कर रहे हैं मूविंग एवरेजेस, अगर फोर सेवेंटी फाइव तोड़ता है तो अच्छा ट्रेड बहुत अच्छा बन के आएगा। अप साइड में क्या है, फाइव ट्वेंटी फाइव के ऊपर तीस पैंतीस पॉइंट का स्विंग मिल जाएगा, बट डाउन साइड में फोर सेवेंटी फाइव के नीचे अच्छा खासा एक डाउन साइड का स्विंग देखने को मिल सकता है, तो उसके लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहिए। ये हो गया। अब आते हैं हम अपने अदर मेजर स्टॉक चार्ट्स पे। पहला बात तो H D F C bank तो ज़्यादा ही गिरा, गैप डाउन खुला और गिरा। फोर्टीन थर्टी मार्क करके रखिएगा, फोर्टीन थर्टी के ऊपर जब तक नहीं जाता तो बुलिश व्यू मत लाइएगा। फोर्टीन थर्टी के ऊपर निकला तो फिर बुलिश व्यू है, फोर्टीन फोर्टी, फोर्टीन फिफ्टी फाइव तक मूव करने की पॉसिबिलिटी करता है। बट फोर्टीन थर्टी के नीचे जब तक है नेगेटिव बायस कंटिन्यूड रहेगा, एंड अगर ये फोर्टीन ट्वेंटी फाइव के नीचे टिकने लगा तो ये और ज़्यादा नीचे स्लाइड करता हुआ दिखाई दे सकता है। आईसीआईसीआई बैंक नीचे से तो शार्प रिकवरी करी इसने, हाउएवर हमें क्या मार्क करना है, थाउजेंड एटी फाइव का लेवल, थाउजेंड एटी फाइव के नीचे ऊपर निकलेगा तब थाउजेंड नाइन्टी टू तक मूवमेंट पॉसिबल। थाउजेंड एटी फाइव के नीचे जब तक है नेगेटिव बायस इंटैक्ट है, लेकिन शॉर्ट साइड का रियल ट्रेड थाउजेंड एट्टी के नीचे ही आएगा, उसके पहले नहीं आएगा। एक्सिस बैंक सब गिर रहे थे, ये नहीं गिर रहा था बेचारा, ठीक है। थाउजेंड थर्टी फाइव के नीचे जब तक नहीं जाता तो शॉर्ट मत करिएगा, आप साइड का बायस रखिए। कोटक अच्छा खासा वीक हुआ टुवर्ड्स द एंड, सेवनटीन सिक्सटी का लेवल ध्यान रखना, सेवनटीन सिक्सटी के नीचे जब तक है नेगेटिव बायस इंटैक्ट है, सेवनटीन सिक्सटी के ऊपर जाएगा तो ही कोई बुलिश व्यू आएगा, उसके पहले नहीं आने वाला। ये हो गया। अच्छा आज देखिए कैसे मैनिपुलेट किया जाता है। फिर निफ्टी को देखिए आप, दो परसेंट बजाज फाइनेंस, सारा फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनीज में इशू है, बजाज फाइनेंस अपना अलग एक टेरिटरी में चल रहा है, राइट। कुछ भी ये लोग करते हैं, हमें कुछ उतना सोचना नहीं चाहिए। एसबीआई ने तो टुवर्ड्स एंड थोड़ा पुल बैक भी किया, पता नहीं क्यों। सेवन फोर्टी मार्क कर रहे हैं, सेवन फोर्टी के ऊपर है या नीचे उस बेसिस से डिसाइड करिएगा। तो वही सेवन फोर्टी फाइव के नीचे टूटा था और अच्छा खासा गिरा, लेकिन सेवन फोर्टी के नीचे अगर जाएगा तो और दिक्कत दे सकता है। बजाज फाइनेंस आज शायद एक्सपायरी के कारण ये शूट किया है, हाउएवर मार्क कर रहेगा sixty eight seventy five, sixty eight seventy five के नीचे ये थोड़ा सा दिक्कत वापस से दे सकता है। इन्फी एक चीज़ और, एक थोड़ा सा ना मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, जैसे इन्फी, रिलायंस, H U L, I H D F C bank सब सब गिरे हैं आज, एक परसेंट गिरे हैं, हमारा इंडेक्स आधा परसेंट भी नहीं गिरा है। कुछ तो पता नहीं कैसे ये लोग मैनेज कर रहे हैं, मेरे को थोड़ा डाउट हो रहा है, मतलब पता नहीं क्या ही हो गया ना इंडेक्स। छोड़िए, करना तो यही है ना अपने। इन्फी जब तक फिफ्टीन हंड्रेड के ऊपर नहीं जाए कुछ नहीं करना है अपने, अपसाइड का तो नहीं सोचना है। थाउजेंड नाइन्टी के नीचे रहता है तो नेगेटिव बायस फिर से इसमें आ सकता है। फोर्टीन नाइन्टी के नीचे, सॉरी फिफ्टीन हंड्रेड के ऊपर जब तक नहीं जाता तब तक बुलिश व्यू तो नहीं लाना है। फोर्टीन नाइन्टी के नीचे फिर एक शॉर्ट साइड का ट्रेड मिल सकता है, बट ओवर स्ट्रेच्ड है, काफ़ी गिर गया है। वो बेचारा पोता जिसको मिला था इसके दो सौ चालीस करोड़ का शेयर, तो दुखी होगा अभी कि मेरा पंद्रह सोलह करोड़ का लॉस हो गया बैठे बैठे। रिलायंस अच्छा खासा स्लाइड किया है, जब तक ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के ऊपर नहीं जाता बुलिश व्यू नहीं लाएंगे। ट्वेंटी एट एट्टी के नीचे फ्रेश राउंड ऑफ सेलिंग आ सकती है। एच हमने सुबह डिस्कस भी किया था कि इसमें वीकनेस आ सकती है, ठीक है। ट्वेंटी टू फोर्टी इसके ऊपर है या नीचे, इस बेसिस पे जज कर लीजिए। सिल्वर, मेरा मानना यह है कि इसमें सिल्वर में ना जून एक्सपायरी देखना ज़्यादा बेटर। सिल्वर में जून फ्यूचर किस लिए मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि करंट फ्यूचर ना वो टेंडर पीरियड में चला गया है, तो अब उस पर काम होगा नहीं। सेवेंटी सिक्स थ्री हंड्रेड के नीचे या फिर सेवेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर ही कोई इसमें मोमेंटम आएगा, उसके पहले मोमेंटम इसमें आने वाला नहीं। या तो सेवेंटी सिक्स थ्री हंड्रेड के नीचे जाइए या फिर सेवेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर जाए, जिस साइड तोड़ेगा अच्छा खासा मूव आपको दे सकता है। क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल में क्या ध्यान रखना है अपने को? क्रूड ऑयल में ध्यान रखना है अपने को कि अभी तो ऐसा अजीब सा कैंडल बना रहा है, बट हमको मार्क करके है सिक्सटी एट थर्टी का लेवल, इसके ऊपर रहेगा तो ही कोई बुलिश व्यू लाएंगे, नहीं तो नहीं लाएंगे बुलिश। गोल्ड में फ्यूचर थोड़ा सा ना कुछ ज़्यादा ही ये बुलिश हो गया है। सिक्सटी सिक्स फोर हंड्रेड का लेवल के, के नीचे जब तक नहीं आता तो शॉर्ट साइड का कोई ट्रेड नहीं बनेगा। नेचुरल गैस थोड़ा सा अभी बुलिश मोमेंटम में चल रहा है, वन फिफ्टी थ्री के ऊपर जब तक है तब तक बुलिश बायस इंटैक्ट रहेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।